नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। सभी साधक साधिकाओं को मेरा नमस्कार। आज भी हम लोग अप्रमाद वाग्गो के गाथा, कहानी और उसके अर्थ को जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग इसके अर्थ को जान लेते हैं। पमादं अप्पमादेन यदानुदति पंडितो पय्या पसादमारुह्य अशोको शोकिनं पजं पब्बट्ठो वभुम्मट्ठे धीरो बाले अवेक्षति। अर्थात जब पंडित प्रमाद को अप्रमाद से हटा देता है तब वह शोक रहित हो शोककुल प्रजा को प्रज्ञारूपी प्रसाद पर चढ़कर जैसे पर्वत पर खड़ा पुरुष भूमि पर स्थित वस्तु को देखता है, वैसे ही धीर पुरुष अज्ञानियों मूर्खों को देखता है। ये धर्म का अभ्यास करने के साथ साथ, ध्यान का अभ्यास करने के साथ साथ ये जितने भी नैतिक कार्य हो या अनैतिक कार्य हो, इनसे हम लोग बिना टच हुए, अनटच होकर के बस साक्षी भाव होने का अवस्था हम लोगों का बढ़ता है। तो इसमें कह रहा है जो पंडित है वो प्रमाद को अप्रमाद से हटा देता है, तब वह शोक रहित होकर के शोककुल प्रजा को, चिंता मुक्त होकर के चिंतित प्रजा को ऐसे ऊंचाई से देखता है, ऐसे ऊंचाई से जानता है जैसे कि बहुत ऊंचाई पर पहाड़ पर खड़ा हो और वो भूमि पर छोटे मोटे वस्तुओं को देख रहा हो। ये ज्ञानी पुरुषों का लक्षण है। वो समाज में रहते रहते ये ध्यान साधना का अभ्यास करते करते समाज के व्यक्तियों को भली भांति से जानता है। उनके क्रोध, उनके लोभ, उनके मोह, उनके प्रेम, दया, करुणा में सबको जानता है। जैसे बुद्ध पुरुष है, कोई उनको सम्मान दे तब भी उनके मन में कोई आसक्ति नहीं है। कोई आके गाली दे, कुछ कहे, तब भी उनके मन में कोई आसक्ति नहीं है। तो ये ध्यान का पड़ाव है। प्रथम पर चरण, दूसरे चरण, तीसरे चरण, प्रथम अनुभूति, द्वितीय अनुभूति, तृतीय अनुभूति, ऐसे अनुभूतियों के साथ साथ धीरे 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 हम लोगों को भी ऐसे दिखाई देने लगता है। तो हमें ये जान लेना चाहिए कि हमारे अंदर कितना अज्ञानता भरा है, क्रोध घमंड भरा है, उसको हम लोगों को दूर करना चाहिए। जैसे यहाँ पे कहा है प्रज्ञा रूपी प्रसाद पे चढ़ के दिखता है।
हम लोग कहते हैं कि ये मेरा घर है, ये मेरा पैसा है, ये मेरा धन है, ये मेरा गाड़ी है, ये मेरा पुत्र है। इतना अहंकार हम लोग मन में पाल के बैठे हैं। तो आप थोड़ा सा विचार कीजिए और ये फोटो को देखिए, ऊंचाई से नीचे शहर के नज़ारे को देख रहा है। एकदम छोटे मोटे ये धूल, कंकड़, मिट्टी, पत्थर के भांति आपके मकान दिखाई दे रहा है। ऊंचाई से देखने पर ऐसे ही तो दिखाई देगा। अभी ड्रोन कैमरा का ज़माना है, कहीं से भी उड़ाइए आपके घर छोटे मोटे कीड़े के भांति दिखाई देना शुरू हो जाएगा। तो ये कब तक अहंकार मन में बैठा रहेगा कि मैं हूँ, मैं बड़ा हूँ, मैं बड़ा हूँ। ऊपर से जाके देखिए सब कुछ साफ साफ हो जाएगा, कौन बड़ा है कौन छोटा है। और ऊंचाई से जाके देखिए हवाई जहाज से आपके शहर और छोटा दिखाई देगा, छोटे मोटे चींटियों की भांति। आपने देखा होगा दो चींटियाँ, छोटे मोटे कीड़े आपस में लड़ते रहते हैं। उन लोगों को लगता होगा कि बहुत बड़ा आदमी हूँ मैं, बहुत बड़ा कुछ हूँ मैं, मेरे आगे ये सब कुछ टिक नहीं पाएगा। जिसको मिलता उसको काटता है, लेकिन उसको पता नहीं उससे भी खतरनाक है इंसान, उससे भी बलवान है। अब हम लोग अपना इतना अहंकार मन में रख के बैठे कि हम बड़े हैं, हम बड़े हैं, हमारे पास ये है, नाम के आगे पद जुड़ते ही और छाती सीना फुला लेते हैं कि हाँ हम बड़े हैं। अब हम लोग पर इतना घमंड है कि हम इस देश के निवासी है, हम इस राज्य के निवासी है, हमारा ये धर्म है, हमारा वो धर्म है, हम ये करते हैं वो करते हैं, हम इस खानदान से बिलोंग करते हैं। बहुत अहंकार बैठा हुआ है। अब इसको देखिए, हम जिस ग्रह पे, जिस प्लेनेट पे हम लोग बैठते हैं उस प्लेनेट को देखिए कितना बड़ा है वो, छोटे से एकदम एक पत्थर के भांति दिखाई दे रहा है। उससे बड़ा बड़ा प्लेनेट तो दूसरा कोई और है। तब भी हम लोग अहंकार बना के बैठे हैं कि हम बड़े हैं, हम बड़े हैं। इनके सामने तो ये पृथ्वी जो हमारा ग्रह है वो दिखाई नहीं दे रहा है, उसके अंदर हमारा देश छोटा मोटा देश है, हम लोग उसमें घमंड करके बैठे हुए हैं। धार्मिक दृष्टिकोण से देखिए, इसमें अपने और दृष्टिकोण मत डालिए। तो ये सोच मन में कब आएगा कि हम इतना अहंकार बना के बैठे हैं, ये अहंकार को ख़त्म करने के लिए तैयारी तो चाहिए अभी से ही, आज से ही। तो ये समझना चाहिए कि अगर आप विद्वान हैं, अपने आप को ज्ञानी मानते हैं, धार्मिक मानते हैं, ध्यानी मानते हैं, तो प्रज्ञा रूपी प्रसाद में चढ़ करके ये सब संसार को देखिए कि संसार में क्या हो रहा है। कोई क्रोध कर रहा है, कोई घमंड कर रहा है, कोई अहंकार कर रहा है, कोई बहुत ही प्रेम से बात कर रहा है, कोई बहुत ही सम्मान इज्जत साथ पेश आ रहा है। दोनों परिस्थितियों में कैसे आपको हैंडल करना है, इन सभी परिस्थितियों को जानना है, अनुभवी बनना है कि आगे क्या करना है। अनुभव ही आगे काम आएगा। ये अनुभव हमारे शरीर के हर एक नस में तरंग के भांति बैठ जाएगा कि हाँ, मैंने ये ये अनुभव किया है। भगवान बुद्ध ने भी जब ज्ञान प्राप्त किया तब उन्होंने कहा कि मैंने अनेकों जन्म लिए हैं इस संसार में जो गिनती में नहीं गिना जा सकता है। और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे ये सारे पारामिताओं का साक्षी कौन है। जब वो भूमि पर हाथ रखता है तो भूमि कंपन हो उठता है। और उन्होंने जातक कथाओं में अपने पूर्व जन्म के कहानी को, किसी भिक्षु के, किसी उपासक उपासिका के पूर्व जन्मों के कहानी को सब कुछ स्पष्ट रूप से बताया है, क्योंकि उन्होंने अपने पूर्व जन्म में एकदम आ, बहुत ही शांत स्वभाव से धार्मिक रूप से सभी कार्य को सुख शांतिपूर्वक किया था। तो स्मृति शक्ति इतना अच्छा बना रहे थे वहाँ से लेकर यहाँ तक, उस जन्म से लेकर यहाँ तक, इस बुद्ध तक की प्राप्ति तक। तो ये जब भी इन्होंने अपनी स्मृति शक्ति को जगाने की या आगे बढ़ाने की कोशिश किया तो इनको पूरा याद हो गया कि बुद्ध सर्वज्ञ है, तीनों लोक के रहस्य को जानता है, ये भी कहते हैं। तो ये अनुभव के आधार पर ही उन्होंने बहुत सारे लोगों को धर्म बता बताया और बहुत सारे लोग उनके पूरे जन्म को जान करके ही अरहत की प्राप्ति करने में सफल हुए हैं। तो हम लोग को भी ये सभी परिस्थितियाँ, घटनाएं, ये सब अनुभव करना है, हमें और अनुभवी बनना है ताकि हम लोग आगे और अच्छी तरह से इस संसार को जान सके। तो हमने देखा कि हमारा ग्रह कितना छोटा है पृथ्वी, और हम लोग यहाँ पे घमंड करके बैठा है कि हाँ मैं बड़ा हूँ, तो ये कब तक चलेगा? इसको जांच करके आगे बढ़ना चाहिए। तो इस गाथा से कहानी जुड़ा है, ये कहानी है महाकश्यप की। महाकश्यप उस समय राजगृह के पारलीय गुफा में विहार करते थे। उस समय वहाँ पे महाकश्यप सुबह सुबह उठा और उठ करके सोचा कि मैं आज ये सारे संसार के जीव जंतु के, उनके जन्म के, उनके मरण के, पूर्व जन्म के, सभी जन्मों के लेखा जोखा जो उनके साथ घटना घटा सबको देखूंगा। ऐसा ध्यान में बैठ जाता है और जीव जंतु के जन्म मरण के चक्र को देखना शुरू कर देते हैं अपने हृदय बल से।
वो ऐसे देखता रहता है, देखता रहता है। उस समय भगवान बुद्ध भी श्रावस्ती के जेतवन में विहार करते थे। विहार करते समय में आ, इन्होंने सोचा कि आज मैं अपने शिष्य महाकश्यप को देखूंगा कि वो क्या कर रहा है आ, इस समय। तो ध्यान से देखता है तो महाकश्यप अब सभी जीव जंतु के पूर्व जन्मों को देख रहा है, किस जीवन में ये था, उस जीवन में वो था। तो भगवान बुद्ध अपने हृदय बल से उनके सामने प्रकट हो जाता है कि जैसे उनके सामने खड़ा हो, और उनको कहता है कि महाकश्यप, ये दूसरे जीव के जन्म मरण के चक्र को देखना, उस जन्म में ये था, इस जन्म में ये है, इसको देखना ये तो सीमित मात्रा है, क्योंकि ये जन्म शुरू कब हुआ है, अंत कब होगा, ये हम लोग बता नहीं सकते हैं। ऐसा कह करके भगवान बुद्ध ने उनको बताया और कहा कि ये समय व्यर्थ मत करो किसी के पूर्व जन्म को देखने का, इससे बढ़िया तुम और कुछ कार्य करो, ऐसे समय नष्ट करना उचित नहीं है। ऐसा कह करके उनको ये गाथा कहा है। पमादं अपमादेन यदा नुन्दति पंडितो पय्या पसाद मारुह्यं अशोको शोकिनं पजं पब्बट्ठो वभुम्मट्ठो धीरो बालो अलोखति। जब पंडित प्रसाद प्रमाद को अप्रमाद से हटा देता है तब वह शोक रहित हो शोक कुल प्रजा को प्रज्ञा रूपी प्रसाद पर चढ़कर जैसे पर्वत पर खड़ा हुआ पुरुष भूमि पर स्थित वस्तु को देखता है, वैसे ही धीर पुरुष अज्ञानियों मूर्ख को देखता है। आप सबने सौ में से अस्सी प्रतिशत लोग जब भी vipassana ध्यान या अन्य कोई भी साधना का अभ्यास करते हैं या किसी गुरु से ध्यान साधना का अभ्यास करते हैं तो आप सबको महसूस हुआ होगा, आप कुछ महीने तक ध्यान किए, कुछ दिनों तक ध्यान किए, तो जब आप उस क्षेत्र से बाहर जाते हैं, समाज में लोगों से मिलते हैं, अपने मित्रों से मिलते हैं, तो उनके गतिविधियों को देख करके, उनके सोच को देख करके, उनके बातों को देख करके, उनके छोटे-छोटे बात पे चिढ़ जाने का, लड़ जाने का, भिड़ जाने का स्वभाव को देख करके आपको लगा होगा, अरे ये कैसे बचपना है, कितना अज्ञानी है, ये तो लड़ रहे हैं, अब ये कुछ कह रहा है, वो कुछ कह रहा है, ये कुछ सुन रहा है, वो कुछ सुन रहा है, इतना प्रतिक्रिया कर रहा है एक दूसरे के ऊपर, और ये लोग क्या करे जा रहा है। स्पष्ट रूप से आपको साफ-साफ महसूस होने लगता है अपने आप को, किसी के द्वारा बताया नहीं पड़ता है, ये अपने आप को ये महसूस होने लगता है। तो ये अनुभव आप सब ने भी महसूस किया होगा। जिन्होंने महसूस नहीं किया है तो ध्यान साधना का अभ्यास करे, धर्म का अभ्यास करे, आपको भी ऐसा अनुभूति होना शुरू हो जाएगा।
समाज में रहते रहते समाज के नियम कानून परिस्थिति में हम लोग ढल जाते हैं तो हम लोगों को अच्छा बुरा का फ़र्क समझ नहीं आता है। लेकिन समाज में रहते हुए भी हम लोग ये धर्म का अभ्यास, ध्यान का अभ्यास सतत करेंगे तो अवश्य ही हमें इसमें फ़र्क दिखाना शुरू हो जाएगा और हम लोग ऐसे ही अनुभवी बन करके आगे धर्म में बढ़ेंगे। सोतापत्ति, सकृदागामी, अनागामी अरहत होने में सफल होंगे, बुद्ध पुरुष से मिलने में सफल होंगे। आज के लिए इतना ही। आप सबका जीवन अच्छा हो, धर्ममय हो, यही मेरा आपके प्रति सद्भावना है। भवतु सब्ब मंगलं रक्षन्तु सब्ब देवता सब्ब बुद्धानुभावेन सब्ब धम्मानुभावेन सब्ब संघानुभावेन सदा सोत्थि भवन्तु ते। साधु साधु साधु।